नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astro friend. Very warm good morning, सत श्री अकाल, जय जैनेन्द्र। हर सभी धर्म संप्रदाय के लोग ज्योतिष शास्त्र में जब जुड़ते हैं तो आनंद ही कुछ और होता है। ज्योतिष विज्ञान हमें आगाह करने का सूचना विज्ञान है। दुख तब होता है जब लोग ये समझते हैं कि इस विज्ञान के द्वारा हम भोग बदल देंगे, हम होनी बदल देंगे। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, संभव ही नहीं है, ऐसा किसी कीमत पे नहीं हो सकता है, तो दिमाग से निकाल दीजिएगा। आगाह करेंगे मेष से लेकर के मीन तक के लिए आज का पूरा दिन आपका कैसा बीतेगा, शुभ रंग क्या है, शुभ वक्त क्या है। कुछ लोग पूछते हैं कि शुभ रंग का इस्तेमाल कैसे, किस वे में किया जाए। देखिए, जब आप किसी स्पेशल ओकेजन के लिए निकल रहे हो, जैसे मान लीजिए आज का दिन आपका बहुत खास है, आपको फॉर्म भरना है, शादी की बात करनी है, इंटरव्यू देने जाना है, ये स्पेशल हो गया जो डेली रूटीन में ना हो। ऐसी स्थिति में आप अपने राशिगत प्राप्त शुभ रंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए उस रंग का कपड़ा, जैसे हमने बताया कि लाल रंग आपके लिए शुभ है, अब लाल रंग पहन करके आप किसी बहुत डिसेंट जगह पर इंटरव्यू देने जाएंगे तो जो इंटरव्यूअर रहेगा वही परेशान हो जाएगा। ऐसी स्थिति में उस रंग का कोई धागा, रुमाल, कुछ भी उस रंग का रख सकते हैं। तो ये आपके सोच पर निर्भर करता है कि आप हमारे बताए गए कार्यों में, हमारे बताए गए विशेषताओं में खुद के सेंस को कितना इस्तेमाल करते हैं। मैं इतनी उम्मीद करता हूं आप लोगों से कि आप लोग भी अपना मस्तिष्क कुछ लगाएंगे। शास्त्राणधीत्यापि भवन्ति मूर्खा हम लोगों ने पढ़ा है, इस पर कुछ धारावाहिक भी बने हैं। शास्त्रों की अधिकता भी कई बार मूर्ख बना देती है। इस पर बहुत बड़ा प्रसंग है कि दो तीन दोस्त होते हैं विद्वान, गुरु से शिक्षा लेकर के, फिर है प्रसंग कभी बताएंगे, अभी सुबह सुबह की बेला है। जो मूल मुद्दा है उस पर हम आते हैं, पंचांग की चर्चा कर लेते हैं। श्रावण शुक्ल दशमी दस बजकर आठ मिनट सुबह तक, इसके बाद एकादशी। चंद्रमा पूरे दिन वृश्चिक राशि में, नक्षत्र ज्येष्ठा, योग रहेगा ऐन्द्र, तदनुसार दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार।
राहु काल सुबह नौ बजे से लेकर के दस बजकर तीस मिनट तक, गुलिक काल सुबह छह बजे से लेकर के सात बजकर तीस मिनट तक। राहु काल अशुभ समय माना जाता है, गुलिक काल शुभ समय माना जाता है। मेष राशि, सबसे पहले बताते हैं आपके लिए आज का पूरा दिन कैसा बीतेगा। पढ़ाई में तो मन लग रहा है, लेकिन हो सकता है कि आज दोपहर के बाद व्यक्तिगत तौर पर कुछ परेशानियां आपको मिल जाएं। इस पर आपको बहुत ध्यान देना होगा। प्राइवेट सेक्टर और बिजनेस, यहाँ पर आज मामला बहुत अच्छा रहेगा। प्राइवेट सेक्टर और व्यापार में आप आगे बढ़ जाएंगे, दोषों से बाहर निकलेंगे, अंदर की प्रसन्नता आपके निखर के बाहर आएगी। कुछ परिस्थितियों को आप बहुत सकारात्मक प्राप्त करेंगे। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाएं भी बन रही हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में आज मुश्किलें आ सकती हैं, आप पर जांच की आंच पड़ सकती है, आपके साथ किसी तरह का दोषारोपण लगा जा लगाया जा सकता है। बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आपकी राशि मेष है, गवर्नमेंट सेक्टर में रिस्क कतई ना लीजिएगा और बॉस के सामने आज झुक करके प्रणाम करना ना भूलिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए तो और भी अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत शुभ और सकारात्मक है। मैरिड लाइफ आज स्मूथ रहेगी। मैरिड लाइफ में किसी तरह की प्रबल बाधा नहीं है जिसको लेकर के आपको चिंता करने की आवश्यकता पड़े। हाँ, लव लाइफ आज बिखरने की कगार पे है, जिसके जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। भाग्यम सर्वत्र फलति, भाग्य ही हर जगह फलता है। मुबारक हो। स्वास्थ्य के मामले में आज कुछ ज्वाइंट्स में पेन, कोहनी, कंधे, घुटने, हड्डियों से संबंधित समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर आज कुछ मत करिए, बस जितने भी घर में बड़े हैं उनके चरणों को एक बार हाथ लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज सफेद रंग नहीं पहनना है, काला रंग शुभ है। पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, आज शिक्षा में उन्नति के संकेत हैं। पढ़ाई आज बहुत अच्छी करेंगे आप, टीचर्स भी प्रसन्न रहेंगे। कोई दोस्त बहुत करीब से मदद करेगा। बिजनेस अच्छा चलेगा। व्यापारिक घाटे की आज भरपाई हो जाएगी। बिजनेस में आ रही प्रबल समस्याओं से आज बाहर निकलेंगे। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। आज प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावना है। महिला बॉस तो आज दिल बिछाकर आपका आपकी मदद करेगी। गवर्नमेंट सेक्टर में वाहन सुख में थोड़ी सी बाधा आएगी। ऑफिस लेट पहुंच सकते हैं आज। बॉस के साथ कुछ मन मतभेद, मनमुटाव हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पति पत्नी के बीच आ रही समस्या दूर हो जाएगी। किसी अन्य के कारण उपजाई गई समस्या दूर हो जाएगी। लव लाइफ बहुत स्मूथ रहेगा। लव लाइफ की स्थिति कुछ ऐसी रहेगी जिसको आप बहुत समय से सोच समझ करके आज जी लेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो त्वचा और पेट की दिक्कत आज आपको परेशान करेगी। वृषभ राशि, दिनांक 10 अगस्त, दिन शनिवार। क्या उपाय करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? आज के दिन आटा चीनी मिक्स करके किसी गऊ को खिला दें, गाय ना मिले तो पौधे के नीचे डाल दें। क्या नहीं करना आज? आज किसी से एग्रेशन में बात नहीं करना है। सफेद रंग शुभ है। छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, रुके काम बन जाएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। मित्र मंडली आज आपके हेल्प के लिए खड़ी रहेगी। बिजनेस थोड़ा सा ट्रब, ट्रबल करेगा। रुपए पैसे फंस सकते हैं आज। कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर में वाहन सुख की प्राप्ति है, शादी तय हो सकती है, बॉस प्रसन्न रहेगा, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर थोड़ा सा टफ सिचुएशन रहेगा, मनमुटाव की संभावनाएं बन रही हैं। किसी बात को लेकर के आपका झूठ आज पकड़ा जा सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा, पति पत्नी समर्पित रहेंगे। आज पुराने गिले शिकवे भूलेंगे, ससुराल से रिश्ता मधुर होगा। लव लाइफ में आज किसी अन्य का हस्तक्षेप प्रभावित करेगा। दोपहर दो बजे के बाद ब्रेकअप की संभावनाएं बन रही हैं। 10 अगस्त शनिवार, मिथुन राशि, स्वास्थ्य। आज एड़ियों में समस्या रहेगी, पैनक्रियाज की प्रॉब्लम हो सकती है। किडनी पेशेंट को आज एक्स्ट्रा केयर की जरूरत रहेगी। क्या उपाय करना है आज मिथुन राशि वालों को? आज के दिन भगवान श्री गणेश का ध्यान करें। ओम गंगणपतये नमः, ओम गंगणपतये नमः। भगवान श्री गणेश राहु को शमित करने के सबसे प्रबल कारक। मिथुन राशि पर राहु का प्रभाव, आनंद आएगा। एक एक शब्द में कहीं पर भी आपको रिपीटेशन नहीं मिलेगा, रंग और भाग्य प्रतिशत छोड़कर। रीजन है, ये मौलिकता है, ज्योतिष को जी करके हम आप तक पहुंचाते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए क्या नहीं करना आज? आज के दिन किसी को वाहन उधार नहीं देना है। लाल रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, खूब मन लगाकर पढ़िएगा, मजा आएगा। शिक्षा क्षेत्र में ऊंचाई छुएंगे, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। मन में आज प्रसन्नता रहेगी, कुछ बड़ा होने की चाहत आज पूरी होगी।
कर्क राशि, प्राइवेट सेक्टर और व्यापार। बिजनेस अच्छा चलेगा, बिजनेस में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज मजबूती रहेगी। बिजनेस में कोई पुराना मित्र मदद कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं, आज कुछ लांछन लग सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, समस्याओं से मुक्ति मिलेगी, पिता माता का साथ रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज प्रमोशन भी हो सकता है दोपहर के बाद। दाम्पत्य जीवन, कर्क राशि अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में कोई ऐसी समस्या नहीं आ रही है, लेकिन हो सकता है कि दाम्पत्य जीवन में कोई दोस्त ही सेंध लगा दे। सावधान रहिएगा भैया, समय बहुत अनुकूल नहीं कहा जा सकता है। कर्क राशि, आज लव लाइफ स्मूथ रहेगा, शादी की बात हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज बुखार थोड़ा बहुत परेशान करेगा, थकावट, अंदर से कुछ लेजीनेस फील होगा। उपाय क्या करना है आज? आज के दिन दाहिने हाथ की छोटी अंगुली से सिंदूर का टीका माथे पे लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? किसी बड़े के साथ दुर्व्यवहार नहीं करना है। हरा रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। आइए भैया सिंह राशि वालों, क्या सोच रहे थे? आज का दिन गजबे ढाएगा, शिक्षा क्षेत्र में अद्भुत आनंद आएगा। आज कोई दोस्त नोट्स देकर के मदद करेगा, टीचर भी आज पीठ थपथपाएंगे। थोड़ा सा मां के साथ मनमुटाव को लेकर के सिंह राशि की लड़कियों को कुछ दिक्कत आ सकती है, अदरवाइज आज मिठाई खाने का दिन है। बिजनेस सोचा होने लग जाए तो समझिए लॉटरी खुल गई है। कुछ ऐसा ही आज आपके साथ होगा। कोई दोस्त आज कुछ ज्यादा मदद करके आपकी हृदय को जीतने की कोशिश करेगा। हाँ, एक बात पर ध्यान दीजिए, व्यापारी गण जो सिंह राशि के हैं, आज दिनांक 10 अगस्त 2019 दिन शनिवार के दिन उधार देने से बचिएगा। प्राइवेट सेक्टर, लाभ के अवसर मिलेंगे, नई नौकरी की संभावनाएं हैं, मित्र मदद करेंगे, बॉस प्रसन्न रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर टफ सिचुएशन से बीतेगा। आज किसी तरह की जांच में उलझ सकते हैं, धन के लेन देन को लेकर के कुछ मुश्किलें और परेशानियां आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा, पति पत्नी एक दूसरे का साथ देंगे, आंतरिक प्रसन्नता आपके चेहरे से झलकेगी। कुछ बहुत बड़ा काम हो सकता है आज। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार, लव लाइफ सिचुएशन टफ है, समय अनुकूल नहीं है। अपने आप को पूरी तरह से मांझते हुए और फिर कदम बढ़ाइएगा।
अनहोनी का डर सता सकता है। सिंह राशि, क्या उपाय करना चाहिए? पहले स्वास्थ्य जानिएगा। हार्ट की प्रॉब्लम थोड़ा सा बढ़ सकती है आज। आज कमर के नीचे हल्का सा दर्द महसूस करेंगे। उपाय के तौर पर आज के दिन किसी जरूरतमंद को फल का दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज, इधर की उधर मत करिएगा। ऑरेंज कलर शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, पढ़ाई पूर्णता की तरफ बढ़ रही है। पढ़ाई में आ रही बाधा रुकावट स्वतः दूर हो जाएगी। आज माता पिता का साथ और सानिध्य आपको आनंदित करेगा। संस्थान बदलने के लिए आज विचार किया जा सकता है। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार सन 2019। बिजनेस, लाभ के अवसर मिलेंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, व्यापार को फैलाव दे सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। कुछ रुकावटों से बाहर निकलेंगे, आंतरिक प्रसन्नता रहेगी। हंसते हुए आज दोस्त मदद करेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर, वाहन सुख की प्राप्ति होगी, जमीन जायदाद के विवाद से मुक्ति मिलेगी, शादी फाइनल हो सकती है। दाम्पत्य जीवन, शादीशुदा लोगों के लिए जो कन्या राशि के हैं, आज 10 अगस्त 2019 दिन शनिवार के दिन पत्नी किसी पुरानी बात को लेकर के अड़ जाएंगी, मानसिक थोड़े से परेशान होंगे। दोपहर के बाद कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनाना शुभ रहेगा। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार। प्रसन्नता लव लाइफ में है, शादी की बात कर सकते हैं आज, घूमने टहलने जा सकते हैं, मूवी शो भी, भी जाइए, वीकेंड है। मर्यादा और संयम ये दो गहने आपके साथ रहेंगे तो प्रेम संबंधों में पवित्रता सदैव बनी रहेगी, प्रकृति मदद करती रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए बताएंगे। स्वास्थ्य जान लेते हैं। पेट की दिक्कत रहेगी, लूज मोशंस की शिकायत हो सकती है, कुछ गैस डाइजेशन की प्रॉब्लम रहेगी। उपाय के तौर पर आज के दिन गौ माता को हरा चारा देना शुभ होगा। ना मिलने पर किसी जरूरतमंद को रोटी खिलाएं। क्या नहीं करना है आज? आज किसी का दिल नहीं तोड़ना है। सफेद रंग शुभ, 50% का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, मन प्रसन्न रहेगा, रुके काम बन जाएंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। बिजनेस आज प्रभावित हो रहा है, व्यापार में कुछ घाटे की संभावना है। बाहर से चला रहा बिजनेस आज रुक सकता है, कोई ऑर्डर कैंसिल हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी, नई नौकरी की संभावनाएं बन रही। दोपहर के बाद मित्र की मदद से इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज बॉस की प्रसन्नता रहेगी, बॉस चेंज हो सकता है, डेस्क काम करने की जगह बदली जा सकती है। आज दोपहर के बाद कहीं यात्रा के लिए भी आपको रिकमेंड किया जा सकता है। दाम्पत्य जीवन प्रभावित तो है, लेकिन फिर भी जो तुला राशि के पतिगण हैं आज वो अपने कुशल पतित्व का बानगी पेश करेंगे, उदाहरण देंगे और दाम्पत्य जीवन को अच्छे से लेके जाएंगे। लव लाइफ टफ सिचुएशन बीत जाएगा, मित्रों का साथ मिलेगा, बहुत बड़ी गलतफहमी मन से निकलेगी। उपाय क्या करना है? आज के दिन एक बहुत सकारात्मक उपाय करने की आवश्यकता है आपके लिए। तुला राशि, और उपाय है दूर्वा सरसों के तेल में टच करिए उल्टे हाथ से और किसी पौधे के नीचे रख दीजिए। क्या नहीं करना आज? वाहन किसी को उधार मत दीजिए। काला रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, पढ़ाई में मन खूब लगेगा, मन प्रसन्न रहेगा। आज दोस्त बहुत मददगार साबित होंगे। ग्रुप स्टडी के लिए बाहर जा सकते हैं, नई जगह पे एडमिशन हो सकता है। बिजनेस, दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार, व्यापारिक दृष्टिकोण से घाटे की भरपाई हो जाएगी। आज नए ऑर्डर मिल सकते हैं, व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। अकस्मात धन प्राप्ति की संभावनाएं बन रही हैं। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं, कोई नई नौकरी भी इंतजार करेगी। आज किसी महिला मित्र का सहयोग आपके कार्य क्षेत्र में आपका नाम, प्रसिद्धि, रुतबा बढ़ा देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में थोड़ा सा टफ सिचुएशन रहेगा, किसी काम के ना होने से मन थोड़ा सा खिन्न रहेगा। खर्च की अधिकता भी परेशान करेगी। संतान को लेकर के थोड़े चिंतित हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा। आज कहीं बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। हो सकता है आज दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी शुभता बढ़ जाए। समय अनुकूल हो रहा है, आज मंगल बदल जाएगा। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार, वृश्चिक राशि, लव लाइफ। किस्मत में कभी प्यार था जो आज मिलेगा। चलिए नाव चलाइए, आगे बढ़िए, जिंदगी को आगे लेकर के जाएं। आप अपनी तरफ से शिद्दत के साथ कदम दर कदम मजबूती से रखे रहें। कोई देखे ना देखे, ऊपर वाला सब देखता है। वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य, घुटने की तकलीफ परेशान करेगी, बैक बहुत तेजी से परेशान करेगा। दो चार बार आज डिप्रेशन के भी शिकार हो सकते हैं। उपाय क्या करना है आज? हल्दी का टीका शुभ रहेगा। क्या नहीं करना आज? आज बहुत ज़्यादा दूसरे पे भरोसा मत करिएगा। पीला रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, पढ़ाई पूर्णता की तरफ है। शिक्षा क्षेत्र में दोस्तों का सानिध्य बहुत सकारात्मक रहेगा। शिक्षा आज सुचारू ढंग से चलने का योग है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स क्वालिफाई कर लेंगे, बिजनेस अच्छा चलेगा, रुके धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर में टफ सिचुएशन रहेगा, कुछ काम आपका अधूरा रह सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज प्रमोशन के चांसेस मिलेंगे। आज बॉस प्रसन्न रहेगा, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा, पत्नी आज पूरी तरह से समर्पित रहेंगी, पुराने गिले शिकवे दूर होंगे। ससुराल से रिश्ता मधुर हो सकता है। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप कम कर दीजिएगा। धनुराशि, लव लाइफ, डेट पर जा सकते हैं, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। आज कुछ बड़ा होने का भी संकेत मिल रहा है। धनुराशि, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में मानसिक रूप से ज़्यादा परेशान रहेंगे। वैसे आ, कुछ आर्थिक संकट की वजह से भी ज़्यादा सोचना डिप्रेशन का शिकार कर सकता है। कोशिश करिएगा उपाय के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद को कुछ दवा आदि दे दीजिएगा। क्या नहीं करना आज, आज किसी बड़े से ऊंची आवाज़ में बात नहीं करनी है। बैंगनी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, आज पढ़ाई में मन कम लगेगा, घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। दोस्तों के साथ टाइम ज़्यादा स्पेंड करेंगे। आज कोई रिजल्ट निगेटिव आ सकता है। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार, मकर राशि, बिजनेस, व्यापारिक दृष्टिकोण से घाटे की भरपाई होगी, धन का लाभ हो रहा है, व्यापार को फैलाव दे सकते हैं, कोई नई स्ट्रेटजी पे वर्कआउट हो सकता है। 10 अगस्त प्राइवेट सेक्टर, मकर राशि, लाभ के अवसर मिलेंगे, दोस्त मदद करेगा। दोपहर के बाद इंटरव्यू में सफलता के संकेत हैं। आज धन बढ़ाने के लिए पैरवी कर सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर, नई जमीन जायदाद की तरफ रुख करेंगे आज। अगर वर्क प्लेस पर हैं आज, शनिवार को छुट्टी आपकी नहीं है तो आज बॉस आपकी पीठ थपथपाएंगे। कुछ धन को लेकर के बड़े मसले आज हल हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन कुछ टफ सिचुएशन में भी आ सकता है। दाम्पत्य जीवन की कुछ समस्याएं दिखाई देती हैं, उस पर आपको थोड़ा फोकस करने की आवश्यकता है। मकर राशि, लव लाइफ, शादी की चर्चा टाल दीजिएगा, आज डेट पर भी ना जाएं तो बेहतर है। वैचारिक मतभेद, कुछ समस्याएं गंभीर दिखाई दे रही हैं। क्या उपाय करना है आपको? आज मकर राशि वालों को नमक एक चुटकी दाहिने हाथ किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज मकर वालों को? छोटे बच्चों को डांटना डपटना नहीं है। मटमैला रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, 62। कुंभ राशि, पढ़ाई पूर्ण हो जाएगी, पढ़ाई में किसी तरह की प्रबल बाधा नहीं है। पढ़ाई के साथ आज कढ़ाई भी होगी। कढ़ाई माने आज हुनर आपका चमकेगा। व्यापार अच्छा चल रहा है, व्यापारिक घाटे की भरपाई हो सकती है आज। विदेश से बिजनेस के अवसर मिलेंगे, बाहर जाने के भी संकेत मिल रहे हैं, व्यापार को फैलाव दे सकते हैं। 10 अगस्त दिन शनिवार, प्राइवेट सेक्टर, कुंभ राशि। आज नई नौकरी की संभावनाएं बहुत कम बन रही हैं। नौकरी में बहुत मुश्किलें आ सकती हैं। आज सरवाइव करना मुश्किल होगा, धन फंस सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा दिन रहेगा, प्रमोशन के चांसेस तो बन रहे हैं, साथ ही साथ बॉस भी आज पीठ थपथपाएंगे। परिस्थितियां आपके प्रतिकूल जो थीं अनुकूल होने लगेंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा, पति पत्नी एक दूसरे को समझने की कोशिश में कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन में किसी बाहरी का हस्तक्षेप अब तक मामला बिगाड़ रहा था, अब मंगल अच्छा करेंगे। आज पति और पत्नी कहीं घूमने टहलने जरूर जाएं। लव लाइफ, शादी की चर्चा कर सकते हैं आज। दोपहर के बाद कहीं लड़का लड़की देखने दिखाने के भी कार्यक्रम बनाए जा सकते हैं। मन कुछ बहुत प्रसन्न रहेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए आज के दिन को और बेहतर करना है। कैसे करेंगे बेहतर, अब हम उपाय बताते हैं, लेकिन पहले स्वास्थ्य जानिएगा। एड़ियों में दिक्कत आज रहेगी, गर्दन में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आज आंख तकलीफ देगा। उपाय के तौर पर आज के दिन किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, रिस्क लेकर के किसी के साथ अभद्र व्यवहार नहीं करना है। जैसे जोश में होश मत खोइएगा। नीला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई निस्संदेह आज पूरी कर लेंगे। आज शिक्षा में कुछ मेजर प्रॉब्लम से बाहर निकलेंगे। ग्रुप स्टडी के लिए जा सकते हैं। बिजनेस तो बम बम चलेगा आज। दिनांक 10 अगस्त दिन शनिवार, मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए बहुत प्रभावी समय आपका निकल के आया है, जिसको लेकर के आप बहुत प्रसन्न रहेंगे। मुश्किलात से बाहर निकलेंगे और यही मुश्किलात आपके लिए परेशान करेंगे आपको, जो अब तक किए थे। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाएं बन रही। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए थोड़ी सी समस्या आ सकती है, यात्रा वगैरह के दौरान तबीयत खराब हो सकती है। लंबी यात्रा अवॉइड करना है आज। और दाम्पत्य जीवन तो अच्छा चलेगा, वहाँ पर कोई समस्या नहीं आएगी। इनफैक्ट आज प्यार बढ़ेगा। लव लाइफ इसमें समस्याएं आ सकती हैं। किसी के वजह से आज परिजनों के साथ कुछ विवाद की स्थिति आ सकती है अगर आप मीन राशि के हैं। 10 अगस्त। स्वास्थ्य के मामले में आ रही समस्या दूर हो जाएगी, दवाओं पर से खर्च खत्म होगा। हेडेक, माइग्रेन दोपहर के बाद हो सकता है। ओवर थिंकिंग ना करिएगा। उपाय क्या करना है, पहले तो जो करना वो जान लीजिएगा। 7 चावल के दाने उल्टे हाथ से किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज अपने मन से कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। लाल रंग शुभ है, 74% का भाग्य आपके साथ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं मेष से लेकर के मीन तक का आज का भाग्याक्षर। जानकारी दे देते हैं, दिनांक 13 तारीख तक लगातार गाजियाबाद में मुलाकात करने का समय लिया जा सकता है। इसके बाद हम कुछ दिनों के लिए बाहर जाएंगे, जैसा कि आप लोग को पता है लखनऊ की संभावनाएं बन रही हैं। तो गाजियाबाद मिलने के लिए नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, कॉल कर सकते हैं। आइए भाग्याक्षर की तरफ रुख करते हैं। मेष रा अक्षर, वृषभ भा, मिथुन झा अक्षर, कर्क का, सिंह धा अक्षर, कन्या टा, तुला चा अक्षर, वृश्चिक या, धनु एड़ी वाला ए अक्षर, मकर वा, कुंभ चा अक्षर और मीन प। यही है आपका अपना शुभ भाग्याक्षर। रखिए 24 घंटे के लिए अपने पास, आनंद उठाइएगा। आगे बढ़ते हैं आज की सक्सेस की। काले साबुत उड़द 4-6 दाने, संख्या नहीं बंधन है, बस 2-4 दाना ले लीजिए। 3 बार उल्टा वारना है एंटी क्लॉकवाइज, और कहीं पौधे के नीचे किसी फेंक देना है या रख देना है। दोनों शब्दों में बहुत अंतर है, भावनात्मक रूप से रखने में श्रद्धा है, फेंकने में तिरस्कार है। बहुत आभार आप लोगों का हम व्यक्त करते हैं, मोहब्बत ऐसे ही बनाए रखिएगा। और आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने career at the rate Nakshatra twenty seven dot com पर अपने रिज्यूमे भेजे हैं। अभी और हम इनवाइट करते हैं, अगर आप एन ट्वेंटी सेवन चैनल से जुड़ना चाहते हैं, हमारा जो ऐप बेस्ड चैनल है, तो आप आ सकते हैं। और एक मूवी भी हम बनाने जा रहे हैं जिसमें भी हम तमाम क्रिएटिव लोगों को आमंत्रित करते हैं। आपके अंदर अगर क्रिएटिविटी है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ध्यान रहे, यहाँ पर पैसा नहीं मिलेगा, यहाँ पर कामयाबी मिलेगी। बहुत आभार, मोहब्बत ऐसे ही बनाए रखिएगा। फिलहाल तो अब आज के लिए इतना ही, अनुमति चाहेंगे। आप सब प्रसन्न रहें और ईश्वर से प्रार्थना करें कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, हर कोई सुखी रहे। नमस्कार, have a nice day, take care, Shri Radhe.